लोगसभा चुनाओ दो हजार चौबीस में राहुल गांधी ने केरल की वायनाड और यूबी की राय बरेली दोनों ही सीटों से जीत हासिल की थी लेकिन राहुल ने अब वायनाड सीट छोड़ने का फैसला ले लिया है और राय बरेली से ही वो सांसत बने रहेंगे अब कॉग्रस ने वायनाड से उपचुनाओ में प्रियंका गांधी को उतारने का भी अइलान कर दिया और इसी के साथ गांधी परिवार का एक ओर सदस्य चुनावी राजनीती में दख्षन से एंट्री करने जा रहा है गांधी परिवार का साउथ से पुराना रिष्टा रहा है इंदरा गांधी 1978 का उपचनाव करनाटक के चिकमंगलूर से जीती थी और इसके बाद 1980 में इंदरा ने आंधर के मेड़क सीट से जीत हासिल की 1999 में सोनिया गांधी ने भी अपना राजनेतिक करियर दक्षन से ही शुरू किया था 1999 में अमेठी और करनाटक के बेलारी दोनों सीटों से चिनाव लड़ी और दोनों सीटों पर जीत भी हासिल की थी हलाके बाद में बेलारी सीट उन्होंने छोड़ दी थी वायनाट से प्रियंका गांधी के चिनाव लड़ने के फैसले के बाद सोशल मीडिया समेत राजनेतिक दलियारों में एक चर्चा तेज हो गई है कि इस सीट से बीजेपी किसे उमिद्वार बनाएगी चर्चा ये भी है कि बीजेपी तेज तर्रार नेता समृती इरानी को वायनाज सीट से उतार सकती है भले ही समृती इरानी इस बार अमेठी से केल शर्मास के सामने लोकसभा चुनाव हार गई हो लेकिन 2019 में वो कॉंग्रस के गढ़ अमेठी से राहुल गांधी को हरा चुकी है ऐसे में बीजेपी उन्हें इस सीट से उतार कर मुकाबला दिल्चस्प बना सकती है बीजेपी टिकटो को लेकर पहले भी चौकाने वाले फैसले लेती आई है 1999 का दौर आपको याद दिलाते हैं जब सोनिया गांधी ने बेलारी से राजनीती में अपना डेब्यू करने के बात सामने आई थी और तब बीजेपी ने इस सीट से सुश्मा स्वराज को टिकट दे कर चुनावी मुकाबले को बेहत दिल्चस्प बना दिया था सुश्मा ने इस सीट पर सोनिया गांधी को कड़ी टक कर दी थी हलाकि वो इस चुनाव में हार गए थी सोनिया गांधी को 4,14,000 वोट मिले थे जबकि सुश्मा स्वराज ने 3,5,000,000 से जादा वोट हासिल की थी सोनिया गांधी ये चुनाव करीब 56,000 वोटों से ही जीत पाई थी अब देखना है कि क्या कॉंग्रेस जो दाव पर दाव चल रही है उसके जवाब में बीजे पी भी एक नया और बड़ा दाव चलती है और स्मृती इरानी जो अमेठी से चुनाव हार गई उन्हें वायनाड से उतारती है वैसे भी स्मृती और प्रियंका गांधी के इस मुकाबले को काफी लोग देखना और समझना चाहते थे लोगसफ़ा चुनाव में भी दोनों के वार पलट वार देखने को मिले थे के लिए बिल्कुल समूद साबित होती है, सिंपल साबित होती है कि भाई के विरासत बहन को मिल जाती है या फिर बीजेपी इसमें कोई बड़ा पेच फसाद एगी स्मृती इरानी के नाम से इसमृती जाने जाती है अपने जुझारूपन के लिए और अब उत्तर के बाद क्या दक्षन से उन्हें बीजेपी मौका देती है अगर ऐसा होता है तो वाइनाड का उपचनाव सबसे जादा दिल्चस्प हो जाएगा और देश का ये सबसे वियाईपी सीट भी माना जाएगा जहां दो त्री शक्तियों को देखने को मिलेगा चनावी भडंत में और क्योंकि ये प्रियंका गांधी का डेब्यू है यानि कि पहली बार वो चनावी समर में उतर रही है तो ऐसे में क्या उनके इस चनावी अभ्यान को जो पहला उनका अटेम्ट है उसको रोक पाएंगे स्मृति इरानी ये देखना बहुत ही दिल्चस्प हो जाएगा